तो आज के इस वीडियो में हम 16,000 से लेके 20,000 तक के फोन्स को चेक करेंगे। लेकिन एक चीज है कि सिर्फ सैमसंग के फोन्स की बात करेंगे इस वीडियो में। ऐसा इसलिए कि आप ही ने कहा था कि एक डेडिकेटेड वीडियो बनाओ ऑन सैमसंग फोन्स, और लिस्ट में मैंने कोई रैंकिंग नहीं की, यानी कि सारे के सारे फोन्स एकदम ही बेस्ट कवर किए हैं मैंने, एंड ना ही इसमें मैंने कोई फोर जी फोन ऐड किया है। सभी फोन्स फाइव जी हैं, तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इनमें से किसी भी फोन को बाय कर सकते हो। एंड एक चीज है, देखो मैंने पांच की लिस्ट पूरी करने के लिए वीडियो नहीं बनाई, मैंने सिर्फ वही फोन्स कवर किए हैं जो कि एकदम ही बेस्ट है। तो नंबर में एक फोन आपको कम बताऊंगा, सिर्फ चार फोन्स की बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, लेकिन ये चारों फोन्स एकदम ही बेस्ट ऑप्शन है। मैं आपको ऐसा कोई भी फोन रिकमेंड नहीं करता जिसे मैं खुद बाय ना करूं, सो इस चीज का आपने ध्यान रखना। Okay, so without further ado let's check out the best phone under twenty thousand rupees. तो सबसे पहला फोन है Samsung Galaxy M thirty two phone. इसका जो करंट प्राइस है that is around twenty thousand rupees, लेकिन इजीली ये फोन आपको अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में मिल जाता है डिस्काउंट ऐड करने के बाद। इसके अंदर हमें सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की H D plus T F T L C D display मिल जाती है। बीस हजार में T F T L C D display है, जो कि इस फोन का एक नेगेटिव पॉइंट है। नो डाउट कि इसकी जो डिस्प्ले है वो बाकी सभी एलसीडी फोन के कंपैरिजन में काफी ज्यादा बढ़िया होगी, बट don't worry guys, अगर आपको डिस्प्ले इससे भी बढ़िया चाहिए, एमोलेड डिस्प्ले चाहिए, तो वो फोन्स भी मैंने इस वीडियो के अंदर आगे कवर किए हैं। Seven twenty by sixteen hundred pixels मिल जाते हैं, सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट है। डायमेंसिटी प्रोसेसर दिया गया सेवन ट्वेंटी, अंतुतु स्कोर अराउंड two lakh eighty eight thousand के करीब है। Eight GB one twenty eight GB वाला वेरिएंट है ये, एंड इसमें आप सिक्स जीबी वाला वेरिएंट भी ले सकते हो। उसका जो प्राइस है वो फिर थोड़ा सा और कम हो जाता है। हाइब्रिड सिम स्लॉट, फोन के अंदर हमें क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाता है। फोर्टी एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, फाइव मेगापिक्सल का मैक्रो, प्लस टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। एंड इसका जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है वो हमें थर्टीन मेगापिक्सल का मिल जाता है इन ड्रॉप नॉच स्टाइल। इसका जो मेन कैमरा उससे हम फोर के वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हैं thirty F P S, ten eighty पे थर्टी F P S, and इसका जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है उससे भी हम ten eighty पे थर्टी F P S record कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि फाइव जी फोन है, बारह बैंड्स की सपोर्ट मिल जाती है। फिर इसमें पांच हजार एम एच की battery capacity, U S B type C, fifteen watt का चार्जर हमें फोन के साथ मिल जाएगा। अडेप्टर हमें फोन के साथ ही दिया गया है। लेकिन एक चीज है कि सैमसंग के मिड एंड फ्लैगशिप फोन्स के साथ अडेप्टर आने बंद हो चुके हैं, बट इसके साथ दिया गया तो it's a plus point. After that Android eleven मिलेगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया, सेकेंडरी माइक मिल जाता है हमें फोन में फॉर नॉइस कैंसिलेशन, एंड इसके अंदर हमें दो सालों की सॉफ्टवेयर अपडेट्स मिल जाती हैं। सैमसंग का एकदम ही बढ़िया स्मार्टफोन अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज, आपने इसे जरूर कंसिडर करना है। इसका जो बेस्ट बाय लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगला फोन है Samsung Galaxy F twenty three phone. देखो इसका जो करंट प्राइस है that is around seventeen thousand rupees, लेकिन ये इजीली पंद्रह सोलह हजार में मिल जाता है। एंड पंद्रह सोलह हजार में ये फोन एकदम ही दी बेस्ट ऑप्शन आप सभी के लिए। सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D plus T F T display मिल जाती है। हालांकि इसके अंदर भी T F T L C D display दी गई है, लेकिन एक बढ़िया चीज है कि इसके अंदर हमें जो रिफ्रेश रेट मिलता है वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का दिया गया है। गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन के साथ साढ़े पांच सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस, twenty four zero eight by ten eighty pixels मिल जाते हैं। प्रोसेसर इसका काफी अच्छा है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी प्रोसेसर दिया गया है। अंतुतु स्कोर अराउंड तीन लाख नब्बे हजार के करीब है। Six G B plus four G B virtual, one twenty eight G B वाला वेरिएंट है ये। Dual SIM plus dedicated S D card, triple camera setup दिया गया इसके अंदर। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, plus two megapixel का macro lens and water drop notch में एट मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा दिया गया फोन का। इसका जो मेन कैमरा है उससे हम four K thirty F P S, ten eighty P thirty F P S record कर सकते हैं। सेल्फी कैमरा से ten eighty P thirty F P S. Five G phone है, बारह बैंड्स की सपोर्ट मिल जाती है, पांच हजार एम एच की battery capacity, U S B type C to C, twenty five watts तक की चार्जिंग को ये स्मार्टफोन सपोर्ट करता है। लेकिन एक चक्कर है कि अडेप्टर हमें इस फोन के साथ नहीं मिलता, we have to buy it separately if needed. One U I four point one मिलेगा based on Android twelve, auto data switching को सपोर्ट करता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, secondary mic for noise cancellation, voice focus technology दी गई है, दो सालों की ओएस अपडेट एंड चार सालों की सिक्योरिटी पैच अपडेट्स मिल जाती है फोन में। काफी बढ़िया फोन है, आपने इसे जरूर कंसिडर करना है। Samsung Galaxy M thirty three phone, इसका जो करंट प्राइस है that is around eighteen thousand rupees. Six point six inches की full H D plus T F T display मिल जाती है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, twenty four hundred by ten eighty pixels मिल जाते हैं, protected by Gorilla Glass five, Exynos twelve eighty processor है, अंतुतु स्कोर अराउंड चार लाख के करीब है, six G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट है, ट्रिपल कार्ड स्लॉट दी गई है फोन में, क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा, फाइव मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का मैक्रो एंड टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिल जाता है फोन में। ड्रॉप नॉच स्टाइल में एट मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा दिया गया है। Main camera four K at thirty F P S, ten eighty P at thirty F P S, selfie camera से ten eighty P at thirty F P S record कर सकते हैं। फाइव जी के बारह बैंड्स की सपोर्ट मिल जाती है एंड इसके अंदर हमें बाकी सभी फोन्स के कंपैरिजन में सबसे ज्यादा बैटरी कैपेसिटी मिलती है। इसके अंदर हमें छह हजार एम एच की बैटरी कैपेसिटी मिल जाती है, लेकिन अडेप्टर हमें इसके साथ भी नहीं मिलता। Type C to C, twenty five watts तक की चार्जिंग को ये स्मार्टफोन सपोर्ट करता है। एंड्रॉइड ट्वेल्व दिया गया out of the box, side mounted fingerprint sensor के साथ ही सेकेंडरी माइक मिल जाता है for noise cancellation, Knox security, दो सालों की सॉफ्टवेयर अपडेट एंड चार सालों की security updates, voice focus feature की सपोर्ट मिल जाती है फॉर क्लियर कॉलिंग। तो ये भी मेरे तरफ से हाईली रिकमेंडेड फोन है। अगला फोन है Samsung Galaxy M fifty three phone. ये फोन स्पेसिफिकली उनके लिए जो अपने बजट को थोड़ा सा पुश कर सकते हैं। इसका current price around twenty five thousand rupees है, लेकिन डिस्काउंट वगैरह ऐड करने के बाद ये around twenty three twenty four thousand rupees में मिल जाता है। लेकिन इस बजट का दी बेस्ट फोन है ये। सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की full H D plus super AMOLED display मिल जाती है, एमोलेड डिस्प्ले दी गई है एंड साथ ही में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। सो डिस्प्ले के मामले में ये फोन दी बेस्ट है, इसका कोई जवाब ही नहीं है। Twenty four hundred by ten eighty pixels, Gorilla Glass five, one twenty hertz refresh rate, MediaTek Dimensity nine hundred processor है, it's a six N M based processor. AnTuTu score around चार लाख सत्ताईस हजार के करीब है। Six G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट है, हाइब्रिड सिम स्लॉट। अभी इसका जो कैमरा है ना वो काफी ज्यादा बढ़िया है बाकी सभी फोन्स के कंपैरिजन में भी। सबसे पहले क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया, वन हंड्रेड एट मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का डेप्थ एंड टू मेगापिक्सल का macro lens. Centre punch hole में थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। लेकिन एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है इसके कैमरा का कि फोर के वीडियोस हम रिकॉर्ड कर सकते हैं फ्रंट एंड बैक दोनों कैमरा से at thirty F P S. Five G के बारह बैंड्स की सपोर्ट, पांच हजार एम एच की battery capacity, U S B type C to C, twenty five watts की चार्जिंग को ये स्मार्टफोन सपोर्ट करता है। अडेप्टर हमें फोन के साथ नहीं मिलेगा। One U I four based on Android twelve, side mounted fingerprint sensor दिया गया, प्लस उसी के साथ ही फेस अनलॉक की भी सपोर्ट मिल जाती है।
Secondary mic for noise cancellation, Knox security, auto data switching जैसे फीचर्स की सपोर्ट मिल जाती है फोन में। दो सालों की सॉफ्टवेयर अपडेट एंड चार सालों की सिक्योरिटी पैच अपडेट मिल जाती है। देखो जितने भी यूजर्स अपने बजट को थोड़ा सा पुश कर सकते हैं ना, तो ये फोन आपके लिए हाईली रिकमेंडेड फोन है, आपने इसे जरूर जरूर कंसिडर करना है। इसका जो बेस्ट बाय लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो इसे आपने जरूर जरूर चेक करना। ओके सो यार these are the best Samsung phone under twenty thousand rupees. आपने सिर्फ एक चीज करनी है कि जो भी फोन आपको अपने बजट के अकॉर्डिंग एकदम ही बेस्ट लगे, आपने उसे बिल्कुल बिंदास होकर बाय कर लेना है, क्योंकि ये सभी फोन्स एकदम ही बेस्ट ऑप्शन हैं। That's all for this video guys. Video अगर आपको बढ़िया लगी तो प्लीज यार इसे लाइक एंड शेयर करें। Don't forget to subscribe to our channel guys. Thanks for watching the video. Peace out.